ये सूत्र उपदेश का नाम है चूल राहुलोवाद सूत्थ। क्या नाम है? चूल राहुलोवाद सूत्थ। मतलब राहुल भांतेजी को बताएगे चोटा सूत्थ। चूल मतलब चोटा। उस समय भगवान भुद्ध श्रावस्ति में थे। उसी दिन ततागत भगवान भुद्ध एकांत वास में सांती से रहते समय उनका मन में ये विचार उत्पन हुआ। किनका मन में? ततागत भगवान भुद्ध के मन में। ये राहुल बंतेजे का मन विमुक्ति के लिए ठेयार हो गया है विमुक्ति के लिए राहुल बंतेजे का मन फग गया फग गया मतल़ गुण धरन से फग गया कोई पेड है तो उस पेड का पेड चोटा में अगर काट दिया तो पेड बड़ा होने के पहले उसी लकडी से हम लोग पालांकुर्चि बना पाएगा पेड पातने के पहले काट दिया तो नहीं बना सकते ना धरम में भी वह सही है गुंधारम से आत्मी मजबूत होने के बाद विमुक्ति प्राप कर सकता है गुंधारम से मजबूत नहीं होने पर विमुक्ति नहीं प्राप कर सकता है गुंधारम क्या है? सील सुरक्षा करना चाहिए, ध्यान करना चाहिए बगवान बुद्धी की एक ज्ञान सुन करके उसी ज्ञान के अनुसार मनन करना चाहिए, सोचना चाहिए और माइत्री करना चाहिए, सहन सीलता चाहिए हमेशा गंद कियां से मन को बचा के रखना चाहिए लोग, राग, क्रोध, मोह, ढर, भाय, आहंकार, गमंद, इत्यादी, गंदगिया से मन को बचा के रखना चाहिए बहुत समेता के इसा रहने प्रहने के बाद, मन दीरे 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 मजबूत होता है आप लोग पहले बगवान बुद्धी की ज्ञान सुना नहीं उस समें आप लोगों को मालूम नहीं था सत के क्या है, संसार क्या है, सील क्या है, कुछ मालूम नहीं था इसलिए जैसे तेसे आप लोगों जीवन बिताये थे अभी दीरे दीरे आप लोगों बगवान बुद्धी की ज्ञान सुन रहे हैं पाप करने में ढर लगता है, पाप करने में शरम आता है क्यूं? क्यूंकि आप लोगों अभी दीरे दीरे मजबूत हो रहा है, पक रहा है, धरब्वे ये राहुल बहनते जी साथ साल में चीवर पहन ले थे साथ साल में सोता पान हो गया, लेकिन मेरे ख्यार से उननेस साल में ये प्रवचन बगवान उनको दे रहे थे इसका मतलब बारा साल तक राहुल बंते जी पाग गया, यान कि सेल सुरक्षा करके, दिहान करके, बड़े बिड़े लोग की इज़त करके, आज्या पालन करके, बहुत सेहन सीवता से, मन को सुरक्षा करके रहे गया, कितना साल तक? बारा साल ता, तब बगवान गुद को उसी दिन मन में आ गया, अब तो रहुल का मन तेयार है, किस के लिए? विमुक्ति के लिए, एसा है तो अबी, रहुल बहनते जी का मन से, सारे गंदगी, संपूर रूप से, जिस प्रकार खतम होता है, उसी प्रकार आज हम जा करके, उसको उपदेश दे दूंगा, बागवान गुद एसे सोचे, कैसे? जिस प्रकार वो रहुल बहनते जी का मन से, सारे गंदगी, कतम हो जाएगा, हमेशा, हमेशा के लिए, यान कि निर्वान प्राप्त कर पाएगा मोक्ष, उसी प्रकार आज हम ज्ञान बता देंगे, क्यों? क्योंकि उनका मन, बार साल तक तियर हो गया, हम लोग भी याद रखना चाहिए एक बात, आज ग्ञान सुनके खल ग्ञान प्राप्त कर पाएगे, नहीं, बहुत सामें लगेगा, हम लोग क्या करना चाहिए? जल्दी जल्दी है तो, जल्दी बाजी है तो, दारम पे रहना चाहिए, सील थोड़ना नहीं चाहिए, हात्या नहीं करना है, चोरी नहीं करना है, वेबिचार नहीं करना है, जूट नहीं बोलना है, नशा नहीं करना है, चुगली नहीं करना है, गाली नहीं देना है, फालत बकवास नहीं बोलना है, और बुस्सा को पालन करने के लिए मेहनत करना है और राग को पालन करने के लिए मेहनत करना है मित्या विश्वास पी नहीं जाना है इसी प्रकारहने पर सील सुरक्षा करना पड़ता है फिर रोज रोज मन पावित्र करगे राकने के लिए ध्यान करना चाहिए इसी प्रकार हम लोग रहेंगे तो धीरे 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 ये मन मजबूत होते जाएगा लेकिन धीरे धीरे क्यों धीरे धीर मजबूत होता है हम लोगों का मन गंद है सुद्ध नहीं है किसी कभी मन सुद्ध नहीं है अगर मन सुद्ध है तो फिर ज्ञान का क्या जरूरत पवित्र नहीं है किसी का मन हमेशा मन में गुसा सकता है लोबुत्पन होता है रागुत्पन होता है डार है, भाय है अहंकार गमंद है गंदगी है इसलिए हम लोगों कोई बगवान बुद्ध की ज्ञान की ज़रूरत है बाकी सारे धर्म का पूजा वगेरा के लिए बुद्धी का ज़रूरत नहीं है आप लोग जाकर के कोई चर्चा, याग्य, हावन ऐसा पूजा हूजा, बिलपत्ता चड़ाने के लिए, चर्चा करने के लिए, मुस्लिम लोग का नमाज पढ़ने के लिए, नौम भी के लिए ऐसा बाकी धर्म का कुछ भी पूजा के लिए बुद्धी चाहिए क्या? नहीं बच्चों को भी जाके कर सकता है, कोई फागल आद्मी को भी जाके कर सकता है, ऐसे करो, बस बोलना है, बागवान बुद्धी की दर्म पेसा नहीं बुद्ध चाहिए ये गहरी बात को समझने के लिए वो आदमी दिमागवाल होना चाहिए साइद वो दिमागवाल आदमी बिकार ही हो सकता है साइद वो दिमागवाल आदमी कहीं जोपिडी में रहता होगा साइद वो साथ आठ साल का बच्चा होगा साइद बुड़ा होगा लेकिन दिमाख है तो फगड़ सकता है वर्तमान में लोग दिमाख माना जाता है कैसे? पढ़ाई किया तो बहुत बुद्धी है आगे ताप पढ़ाई किया बगवान भुद्बत है वो बुद्धी नहीं है वो किसी को भी कर सकता है असली बुद्धिमान चाहे वो पढ़ाई किया या नहीं उसका कोई फरक नहीं है साथ बुद्धिमानी है लेकिन किताब पढ़ने नहीं आता है लेकिन दिमाख है ग्यान को समझने का वो बुद्धि है तो दिमाख है तो बगवान बुद्ध की धर्म समझ सकता है आभी देखिए कितना गहरी बात बोर रहे हैं बगवान बुद्ध देखिए कुसी दिन बगवान बुद्ध ऐसे सोच कर चीवर लेकर की साम में राहुल भन्तिजी के पास बगवान बुद्ध आया आने के बाद राहुल भन्तिजी को बता है राहुल वो आसन ले लिजी बैटने में बैटने के लिए हम लोग कुछ बिचाता है न वो आसन ले लिजी राहुल हम लोग चलेंगे आराम करने के लिए अंधवान में एक जंगल था बहुत बड़ा जंगल उसी जंगल का नाम था अंधवान चली राहूल अंधवान में राहूल बंतेज बताई जीत था अगर चली बगवान बुद्ध की पीछ पीछ राहूल बंतेज भी गया उसी समय राहूल बंतेजी बगवान बुद्ध की पीछ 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 जाते समय देवताओं ये देख लिया कितना देवताओं हजार ओ हजार देवताओं यानि कम से गां पचास हजार देवताओं देख लिया देवताओं को दूसरों का मन देख सकता है न बागवान बुद्धी की मन भी देख लिया सुन लिया बात देवतावम बात कर रहे हैं मिलके देखो देखो आज ततागद भगवान बुद चोटा राहुल भनतेजी को दुख से मुप्त होने के लिए ज्यान बता देंगी आज पाक्का उनका मान से सारे गंदि को बिटा देंगी हम लोग भिचली आज हम लोग भी ततागद भगवान बुद चोट की ज्यान सुनेंगी हम लोग कभी फायदा होगा क्यों? बहुत गहरी बात आज बोलने जा रहे हैं बगवान बुद एसे किरके भगवान बुद्ध अंदवन जंगल के अंदर तक गये जा करके एक पेड़ की नीचे आसन बिचा के बैट गया राहुल भन्ते जी भी भगवान बुद्ध के सामने आसन बिचा के बैट गया सारे देवताओं चार तरफ पुरा गेर लिया गेर के अभी देवताओं भी हाज जोड के सुनने के लिचे ही अरग्यान बगवान बुद्ध राहुल भन्ते जी को ये बात बताया राहुल आप क्या सोचते हैं ये आख नित्य है या अनित्य है नित्य का मतलब क्या है अनित्य का मतलब हर पल पल में बदर रहा है तो ततागत ने पूचा ये आख नित्य है या अनित्य है ततागत ये आख अनित्य है नित्य नहीं है राहुल जो कोई नित्य है जो कुछ अनित्य है बदल रहा है उसी से सुख मिलता है या दुख मिलता है बदलने से क्या मिलता है दुख मिलता है देखिए आप लोग का जवानित्य कतम हो रहा है सुख मिलता है क्या नहीं आप लोग का घरदवार, पारिवार, सब बदल रहा है न, बदलने के कारण दुख मिलता है, अनित्य होने के कारण दुख मिलता है, नित्य हो गया तो कोई दुख है, कोई दुख नहीं है, कोई चीन्ता नहीं, लेकिन अनित्य है इसके बाद राहुल पांतेजी बताया तथागत जो कुछ अनित्य है वो दुख है राहुल बागवान बताया राहुल जो कुछ अनित्य है तो दुख है तो हर पल पल में वो सब कुछ बदल रहा है तो वो सब अपना वास में कर सकता है क्या ये मेरा है मैं हूँ मेरा आत्मा है अपना वास में नहीं कर सकता है कि ये आख बदलते रहते समय अभी आपको दीर दीरी आख दिकाई नहीं देता है अगर ये आप ये आख आपका है तो आप कहना चाहिए आख देखना चाहिए भी मानेगा आख नहीं मानता है अपन अवास में है क्या आख अगर ये आख मेरा है तो मेरा बात मानना चाहिए मेरा बात सुनता नहीं है जनम लिया फिर मर रहा है इसके बाद बताया पूचा एसा है तो राहुल ये कुछ भी आपना वास में कर साकता है की नहीं तथा अगर नहीं कर साकता है इसके बाद पूचा राहुल अब क्या सोचता है आपसे देखने वाले रूप है ये मंदिर, मूर्ति, दिवार, लोगों का रूप, घरदवार, दुनिया ये सब कुछ आपसे देख रहा है ना रूप बगवान पूच रहे हैं ते राहुल आपसे देखने वाले रूप नित्य है या अनित्य है तथा अगर आपसे जो कुछ रूप दिकाई देता है सब अनित्य है देखिए, मगत का एक राजा था, विम्बिसार बहुत बड़ा मंदिर बना दिया राजगीर में, महल पुरा भारत का सबसे बड़ा महल अभी है क्या? हीर अमनी से बनाया है, नभी नहीं है दुनिया का सबसे बड़ा राजा, सम्राट आसो, सुने है फैटना में, फैटना में अपना बहुत बड़ा मन में राज महल बना दिया, दिवार भी नहीं है अभी देखिए, कितना नित्ति हो गया है कम से कम, लाखों एकड़ जामीन ने अपना में राज महल बना दिया, कुछ नहीं है अभी आप लोगों का घर दुआर कुछ समय तक रहेगा आपको ये दोनों आखों में कुछ दिखाई देता है न हमेशा रास्ता पे जाते समय घर पे रहते समय जो कुछ दिखता है न सब अनित्ते हैं कुछ भी सदाकालिक नहीं है तो भगवान बताया तो रूप आनित्ते हैं जो रूप आनित्ते हैं वो आनित्ते होने के कारण सुख मिलता है या दुख मिलता है भगवान रूप आनित्ते होने के कारण दुख मिलता है जो कुछ रूप आनित्ते हैं तो दुख है तो हमेशा बदल रहा है तो वो और सारे रूप अपना वस में कर सकता है क्या नहीं ये मेरा फारिवार हमेशा स्वस्त रहना चाहिए कर सकता है नहीं ये मेरा घर हमेशा एकदम एसे ही रहना चाहिए रहेगा नहीं कुछ भी नहीं आग से देख किने वाले कोई भी रूप अपना वास में नहीं कर सकता है इसकी बाद पूचा राहुल आग से रूप देखने के लिए एक चीज चाहिए विज्ञान कहता है आपको ये देखने के लिए आग चाहिए ये रूप चाहिए और विज्ञान चाहिए मन के साथ है विज्ञान कभी-कभी आप ऐसे सोच के रहता है मन दूसरा जगा पर है तो सामने से कोई चीणिया उड़ गया दिखाए देगा नहीं है लेकिन रूप भी है आग भी है लेकिन विज्ञान नहीं है विज्ञान चाहिए रूप देखने के लिए कभी-कभी कोई-कोई लोग आग खोल के सोता है फिर सोने के बाद कुछ दिखाए देता है नहीं लेकिन आख भी है रूप भी है लेकिन विज्ञान नहीं है वहाँ पर वो रूप आख में उत्पन होने वाले विज्ञान नित्य है या अनित्य है राहुल बांतिज बताया भगवान वो आख में उत्पन होने वाले विज्ञान अनित्य है वो विज्ञान अनित्य होने के कारण दुख है या सुख है वो विज्ञान भगवान दुख है एसा है तो वो विज्ञान अनित्य है तो दुख है तो हर पलपल में हर चन चन में बदलत रह गया तो विज्ञान वो अपना वास में कर सकता है क्या नहीं इसकी बाद पूचा राहुल आप क्या सोचता है रूप देखने के लिए इसपरस होना चाहिए क्या तीन चीज इसपरस मिलना चाहिए तीन चीज रूप देखने के लिए क्या है आख रूप और विज्ञान ये तीन मिलना चाहिए न उसको इसपरस कहाता है आख रूप विज्ञान तीन नहीं मिल गया तो रूप देख पाएगा नहीं भगवान ने पूचा ये आख रूप विज्ञान तीन और मिलना इसपरस नित्य है या नित्य है हम लोग के रूप देखते समय हमेशा देखते रहती रह जाएगा तुरन बदर जाता है ना एसा है तो आपका इश्परस अनित्य है जो अनित्य है वो दुख है या सुख है दुख है जो अनित्य है दुख है हर पल में बदर रहा है वो अपना वास में कर सकता है क्या ये इस परस यान कि हमेशा ये रूप हम देखते ही रहेंगे एसा सोच सकता है क्या नहीं हो सकता है अपना वास में इस परस नहीं कर सकता है इसके बाद पूचा राहुल आख का इस परस के कारण यानिकी आक्से रूप देखने के कारण तीन चीज उत्पन होता है अगर खुशी उत्पन होता है या दुख उत्पन होता है या उपेक्षा उपेक्षा मतरा सुख भी नहीं दुख भी नहीं ये तीन में से कुछ भी आता है न अगर ये देख लिया तो या तो फिर आपको खुशी आ गया, या तो फिर दुख आ गया, या तो फिर सुक भी नहीं, दुख भी नहीं तीनम से एक हुआ है न उसको वेदना कहता है वेदना उत्पन होता इस परश होने के कारण इसपरश मतला आख, रूप, विज्ञान का मिलन ये इसपरश होने की कारुपन होने वाले वेदना नित्य है या अनित्य है कुछ देखने के बाद खुशी आता है हमेशा कुशी रहता है तुरान बदर जाता है एसा है तो वेदना अनित्य है अनित्य होने वाले रूप वेदना अनित्य होने के कारण दुख है या सुख है अगर वो रूप देखने के कारण उत्पन होने वाले सुख या दुख या उपेक्षा वेदना अपना वस्मी कर सकता है क्या नहीं कर सकता है बदर रहा है इसके बाद पूचा क्या आप सोचते हैं आप क्या सोचते हैं ये खान नित्ती हैं या आनित्ती हैं इसके बाद बगवानमुत ने पूचा रूप देखने के कारण वेदना उत्पन होता है इसका रूप को पहचानता है इसका उसी रूप के बारे में मनन करता है सोचता है न, देखने के बाद, वो सब कुछ, नित्य है या अनित्य है, अनित्य है, वो दुखे या सुखे, दुखे, रूप देखने के बाद, वेदना उत्पन होता है, रूप को पहचानता है, सन्या कहता है, इसका रूप के बारे में सोचता है, वो सब कुछ, अपना वास में कर सकता है क्या? बदल रहा है. इसका अद बगवान पूछा राहुल ये कान नित्ती है या अनित्ती है? ये कान नित्ती है क्या? अनित्ती है. ये कान अनित्य हैं तो दुख मिलता है, सुख मिलता है, दुख मिलता है, कान अनित्य हैं तो दुख हैं तो ये कान ऐसे हो, ऐसे ना हो, ऐसे अपनवास में कर सकता है क्या, अरे मेरा कान अच्छा स्टीक हो जाओ, मानेगा कान, ये कान अपनवास में नहीं कर सकता है, अनित्य इसकी बाद कान पे सुनाई देता है आवाज कही प्रकार की आवाज सुनाई देता है न पुचीनिया का आवाज, जान नुरूं का आवाज, गाडि का आवाज, हावा का आवाज, पेड़ पाउदा का आवाज कोई डाटने वाला आवाज, गाना का आवाज कई प्रकार की आवाज सुनाई देता है वो सारे आवाज नित्य है या आनित्य है आनित्य है हमेशा बदल रहा है न देखिए आप लोग आज तक अपना जीवन कितना आवाज सुना है गिन नहीं सकता है न अभी है क्या कुछ भी आवाज खतम हो गया सुन लिया खतम हो गया प्रोब्लम क्या है आवाज सुनने के बाद हम लोग आवाज खतम होता है लेकिन आवाज का याद रखता है कैसे? वो मुझे दाटा आवाज को पकड लिया वो मुझे गाली दिया आवाज को पकड लिया वो गाना बहुत सुन्दर है, आवाज को पकड लिया, वो चिडिया का आवाज सुन्दर है, आवाज पकड लिया, आवाज खतम हो गया, लेकिन याद है, याद राख दिया अपना पास, इसलिए हम लोग दुख सहन करते हैं, सांत लोग ऐसा नहीं करता है, आवाज पकडता आवाज अनित्य है तो दुख है तो आवाज हमेशा बादल्त रह गया तो वह आवाज अपन अवास में कर सकता है क्या नहीं कर सकता है वो आवाज मेरा नहीं मैं नहीं मेरी आत्मा नहीं इसके बार कान में बैठ जाता है विज्ञान अब विज्ञान के बारे में जानते हैं विज्ञान मतलब आवाज को पहचानने के लिए बैठने वाले विज्ञान कहता उसको उसी विज्ञ विज्यान देखिए आप सोते समय कोई गान सुनाई दिया तो सुनाई देगा सोने के बाद क्यों विज्यान नहीं है कान भी है आवाज भी है विज्यान चाहिए एक आवाज सुनने के लिए कान पे उत्पन होने वाले विज्यान नित्य है या अनित्य है वो भी बदलत रहता आनित्य वो विज्यान दुख है या सूख है दुख है जो कान में बैठने वाले विज्यान आनित्य है, तो दुख है, तो पल-पल बदर रहा है तो वह विज्यान ऐसे हो ऐसे ना हो ऐसा करें कि अपना आवास में कर सकता है क्या नहीं अनाथ नहीं इसकी बाद ये कान का इश्परस होता है इश्परस मतलब कान, आवाज, विज्ञान, तीन का मिलन तो आवाज सुनाई देता है मेरा आवाज आपको सुनाई देता है कैसे आपका खान है, मेरी निकलने वाले आवाज है और विज्ञान है तुरांत आपको यहाँ नींद आ गया तो मेरा आवाज सुनाए देगा नहीं या तो फिर आप दुस्रे कही मन चाल जाएगा तुरांत मेरा आवाज सुनाए नहीं देता है एसा है तो ये कान का इस परस नित्ति है आनित्ति है आनित्ति है वो इस परस आनित्ति होने के कारण दुख है या सुख है दुख है कान का इस परस आनित्य है तो दुख है तो अपना अवास में कर सकता है क्या यह कान काईशपरस ऐसे हो ऐसे ना हो करके नहीं कर सकता है कान काईशपरस के कारण वेदनावपन होता है सुप मिलता है अवाजाने के बाद दुख मिलता है या उपेक्षा सुख भी नहीं, डुख भी नहीं यहां तो फिर इसके बाद उसी आवाज को पहचानता है यहां तो फिर इसके बाद उसी आवाज को पहचानने के बाद उसी आवाज के बारे में सोचता है इसके बाद उसी आवाज में मन बैठ जाता है ये सब नित्य है या अनित्य है? अनित्य है. ये सब अनित्य है तो दुख है या सुख है? दुख है. ये सब दुख है तो अनित्य है तो वो सब आवाज सुनने के बाद उत्पान होने वाले सुख दुख पेक्षा वेदना, आवाज का पहचान, आवाज के बारे में सोचना, आवाज पे मान बैठ जाना ये सब अपना वाक्ष ने कर सकता है क्या नहीं कर सकता है इसके बाद उन्होंने कहा नाक के बारे में ये नाक नित्य है या आनित्य है आनित्य है ये नाक आनित्य है तो दुख है या सुख है दुख है ये नाक आनित्य है तो दुख है तो ये नाक अपना वास में कर सकता है क्या ये नाक ऐसे हो ऐसे ना हो करकि नहीं कर सकता है इसके बात ये नाक पे आने वाले गंध है कोई सुगांध आएगा या गमक आएगा वो आने वाले सारे गंध, नित्य है या अनित्य है अनित्य है अभी तक आप लोग कितना सुगांद मिल गया कितना गमक आ गया खतम हो गया ना ओर अभी आते रहेगा ओ भी खतम होते जाएगा नात पर आने वाले सारे गंद आनित्ते हैं ये गंद आनित्ते हैं तो दुख है या सुख है दुख है गंद आनित्ते है तो दुख है तो वो गंद ऐसा हो ऐसा ना हो ऐसे करे कि गंद अपन आवास में कर सकता है क्या नहीं कर सकता है अनात में है फिर नाक और गंद नाक में बैठने वाली विज्ञान गंदों को पहचान के लिए विज्ञान चाहिए उसी विज्ञान नित्य है या अनित्य है ये विज्ञान अनित्य है तो दुख है या सुख है दुख है ये विज्ञान अनित्य है तो दुख है तो नाक का विज्यान अपनावास में कर सकता है नहीं कर सकता है ये नाक पे नाक और गंध और विज्यान तीन मिलने के बाद उसको कहता है इस परश नित्य है या आनित्य है आनित्य है इस परश आनित्य है तो वो दुख है अनित्य है तो दुख है तो ये इस परश नाक का वो इस परश अपनावास में कर सकता है नहीं कर सकता है अनातमे है। नाक का इस परश्य वेदना उत्पन होता है, सुख मिलता है, दुख मिलता है या उपेक्षा, इसके बाद उसी वेदना को पहचानता है, गंद को पहचानता है, ये लगता है चमेली का गंद है, लगता है ये कोई पेकान का गमक है, ये गंद पहचानता है, इसके बाद उसके सांता है काहा से आया काहा सी गन्द आ गया इसे गन्द की बारे शोचता है इसके बाद उसे मन बैठ जाता है ये सब भी नित्य हैं या अनित्य हैं? अनित्य हैं. अनित्य हैं तो वो सुख है या दुख है? दुख है. ये गंद अनित्य है तो दुख है तो वो गंद ऐसे हो. ये गंद की कारूदपन होना ले वेदना, पहचान, सोच अपना वास में कर सकता है? नहीं कर सकता है. इसके बाद ये जीव है ये जीव नित्य है या आनित्य है? आनित्य है ये जीव आनित्य होने के कारण दुख है या सुख है? दुख है जीव आनित्य है तो दुख है तो ये जीव अपनावास में कर साकता है क्या? नहीं कर साकता है ये जीव एसा है तो जीव में मिलता है रस स्वाद आता है ना जीव में खाना काते समय पीते समय जीव में आने वाले सारे स्वाद नित्य है या अनित्य है अनित्य है अनित्य है कताम होता है ये स्वाद अनित्य होने के कारण सुख है या दुख है दुख है यह स्वाद अनित है तो दुख है तो स्वाद अपना वास में कर सकता है पकड़ कर सकता है स्वाद खतम होता है अनात्म है इसके बाद स्वाद को पहचाने के लिए एक चीज चाहिए विज्ञान विज्ञान नहीं तो स्वाद पता चालेगा नहीं एसा है तो जीब में बैटने वाले विज्ञान भी नित्य है या अनित्य है अनित्य है जीब का विज्ञान आनित्ते हैं तो दुख है या सुख है दुख है जीब का विज्ञान आनित्ते हैं तो दुख है तो वो विज्ञान अपना वास में कर सकता है क्या नहीं कर सकते है आनात में जीब और रस और विज्ञान तीन चीज मिलने के कारण उटको इस परस कहता है जीब का इस परस नित्य है या आनित्य है? आनित्य है हमेशा टेस्ट लाके रहेगा? नहीं ऐसा है तो ये जीब का इस परस आनित्य है तो दुखे सुखे जीब का इस परस अनित्य है तो दुख है तो ये इस परस अपना वस्मे कर सकता है मेरा इस परस ऐसे हो ऐसे ना हो क्या कि नहीं ये जीब का इस परस से उत्पन होता है वेदना कोई-कोई काना खाने से सुख मिलता है कोई-कोई चीज काने से पीने से दुख मिलता है कोई-कोई चीज काने से सुख भी नहीं, दुख भी नहीं ये वेदना, इसके बाद उसी स्वाद को पहचानता है इसके बाद उसी स्वाद के बारे में सोचता है ये क्या है, ये तो सब्ज में कम नमक है एसा कि उसके बाद सोचता है ये तो आम खटा है इसके बाद उसी स्वाद पे मन बैठ जाता है ये सब नित्य है या अनित्य है अनित्य है अनित्य है तो वो सुख है दुख है दुख है ये वेदना और स्वाद का पहचान स्वाद के बारे में सोचना और स्वात पिमान बैठ जाना ये सब अपन आवास में कर सकता है हमेशा किली नहीं कर सकता है इसके बाद उन्होंने बता आया ये सारीर ये सारीर नित्य है या अनित्य है अनित्य है ये सारीर अनित्य है तो ये सारीर अपन आवास में कर सकता है क्या नहीं कर सकता है एसा है तो ये सरीर अनित्य होने कारण सुख है दुख है दुख है ये सरीर अनित्य है तो दुख है तो ये सरीर अपना वास में कर सकता है मेरा सरीर एसे हो एसे ना हो कहा के अपना वास में नहीं कर सकता है एस है तो एस सरीर अनात्म है सरीर पर मिलने मिलता है स्पर्ष मिलता है न एसा करके महसुस मिलता है कभी गर्मी, कभी टंडा कभी मुलायम, कभी काठोर कभी बुकार, कभी सरी दर्द कभी कोई मारता है कभी कोई लग गया कभी चोट लग जाता है इस परश मिलता है न, आप बैट के रहते समय दर देता है पैर अगेरा, ये इस परश है सरीर का, ये इस परश भी नित्य है या आनित्य है, अनित्य है, ये इस परश आनित्य है उनके कारण क्या मिलता है, दुख मिलता है, शुरु में आप लो बैट गया राम मिला, राम वाल इस पर महसूस अनित्य है तू दुख है तू वो अपना वास में कर सकता है क्या नहीं कर सकते हैं अनात में इसकी बास शरीर पे उत्पन होते हैं विज्ञान शरीर का विज्ञान अगर आपका मन आपका विज्ञान सरीर पे नहीं है तो आपको कोई दर्द है क्या नहीं आप सोने के बाद कोई आकर की एसकीर की मारतिया पता चलता है क्यों आपका विज्ञान सरीर में नहीं है आपको कोई आकर के पानी मार दिया तबी कभी कभी पता नहीं चालता है विज्ञान नहीं सरीर पे तो ये सरीर का विज्ञान नित्त है या अनित्त है अनित्त है सरीर का विज्ञान अनित्त है तो वो दुख है या सुख है दुख है सरीर का विज्हान आनित्य है तो दुख है तो वो विज्यान आपना वास में कर सकता है इसके बाद ये सरीर का स्परस, स्परस मतला स्परस और विज्ञान तीन कामिल अन coloured मिलने से स्परस उत पन होता है वो इस परस भी आनित्य हैं वो इस परस दुख हैं वो इस परस भी अपनावास में नहीं कर सकता है सारीर का इस परस से उत्पन होता है वेदना सुख मिलता है या दुख मिलता है या उपेक्षा इसके बाद उसी वेदना को पहचानता है न आँ मेरा यह घाउ है इसलिए दुख है इसके बाद उसी दर्द को पहचान कि इसका तुसी दर्द के बारे में सोचता है आँ गुटनी दुखता है कोई दवा लगाना पड़ेगा लागता है अब भी मुश्किल है जाना आना इसका तुसी दर्द के बारे में सोचता है यह वो दुखे शुखें, दुखें अनित्य तो दुखें तू ये सरीर का सारे सोच, पहचान, दर्द अपना आवास में कर सकता है, नहीं कर सकता है इसके बाद आन्तिम बाद उन्हों ने कहा ये मन, मन नित्य है या अनित्य है अनित्य है, मन अनित्य है तो दुख है या सुख है दुख है, मन अनित्य है तो, मन दुख है तो ये मन अपना वास में कर साकता है क्या नहीं कर सकता है इसके बाद मन में उत्पन होता है विचार आप है ना बहुत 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 नदी जैसा हम इसा मन में आते रहता है ना कुछ ना कुछ घर के बारे में, देश के बारे में अलग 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 आद्मी लोगों के बारे में मंदिरों के बारे में, खाना के बारे में, प्यास के बारे में, बुके के बारे में, बहुत सारे विचार आते रहता है ना, वो सारे विचार नित्ति है या नित्ति है, नित्ति है, मन में आने वाले सारे विचार दुख है या सुख है, दुख है, मन में आने वाले सारे विच विचार अनित्य है तो दुख है तो वो विचार अपन आवास में कर सकता है। नहीं कर सकता है। इसमद मन में उत्पन होता है विज्ञान। मनों विज्ञान कहता है। ये मन की विज्ञान नित्य है अनित्य है। एसा हो, एसा ना हो, करके अपना वास में कर सकता है, नहीं कर सकता है, मान और आने वाली विचार और विज्ञान, तीन कमिलन, मान का इस परश, नित्य है या आनित्य है, आनित्य है, आनित्य है तो सुखे या दुखे, दुखे, मान का इस परश, सुखे, दुखे तो आनित्य तो इस परस अपनावास में कर सकता है, नहीं कर सकता है, अनात्मे है, मन का इस परस के कारण वेदना उत्पन होता है, सुख या दुख या उपेक्षा, कोई-कोई सोच चाता है, दुख मिलता है, कोई-कोई विचार आता है, सुख मिलता है, कोई-कोई विचार आता है, नौम सुख भी नहीं, दुख भी नहीं, उपेक्षा, इसके बाद उसी विचार के बारे में, सोचता है न, उसी विचार के बारे में, विचार को पहचानता है, वो भी आनित्य है न, इसका तो उसी विचार के बारे में सोचता है, मनन करता है, वाँ, उदर जाना पड़े, वो करना पड़ेगा, आनेवाल विचार के बारे में मनन करते रहता है, इसको तो से विचारों में मन बैठ जाता है, वो सब भी अनिती है, अनिती थे वो सब दुग है, वो सब अपना वास में कर सकता है विचार सब, नहीं कर सकते है आनात में, देखिए, हम लोग आँख से रूप दे चालता है उस समय सदूर का इस परश पता नहीं चालता है य सब stereotypes एक बार एक जगा पे रहता है लेकिन हम लोगों को देखने में लागता है हम दि देख ते भी चारी इतना थेज है ये विज्ञान इतना जल्दी जल्दी पलत के रहता है आख में कान पे नाख में जीब सारी में हर जगा पलत रहता है इसलिए चाहिंद्रया में हमेशा पलत रहता है इसलिए हम लोगों को लागता है ये विज्ञान हर जगा पे की बार है देखी ये बल्ब हमेशा जल्द रहता है लेकिन ये बल्ब बुझता है जल्दा है जल्दा है क्यों विज्ञे आते रहता है विज्ञे हमेशा आते रहता है आता है कतम होता है ऐसे होता है विज्ञे आत बुद्धता है शलता है लेकिन इतना बुद्धता सही रहतार है पर बुद्धता है चलता है लेकिन देखने मिलाता है दिया, हम इसे जालते रहता है, तेल आते रहता है न, इसी दे जालता है, वह सही है, ये हम लोग रूप देखते से में सुन नहीं सकता है, और स्वाद लेते से में देख भी नहीं सकता है, सुन भी नहीं सकता है, इस परस लेते से में सरीर पे, सुन लेकिंग घर लोग को देखने में लगता है सब कुछ एकी बार होता है इतना तेज है यह मन इतना तेज है एसे किरके बगवान बुर्बत है राहुल इसी प्रकार ज्यान की रास्ता पे जाने वाले आरिश रावक आरिश इश्य लोग आरिश चेले लो वेसा ही देखेंगे तो आख के बारे में सत्क्य समझ कर जान से ही आख से अना सक्त होता है वेसा ही आच्चा से देखेंगे तो कोन बगवान बुर्बत हिश्य लोग चेले लो एसा देखेंगे तो सत्य सत्य है ना ये उसी प्रकार सत्य को देखेंगे तो आख से मुक्त हो जाएगा मुक्त हो जाएगा मतलब कभी आख पे बंदन नहीं होगा रूप देखेगा, लेकिन आ सकत नहीं, राग भी नहीं उत्पन होता है, बुस्सा भी नहीं, मोह भी नहीं लेकिन रूप देखता है, क्यों? आख से आना सकत हो गया, मुक्त हो गया इसी प्रकार देखेंगे तो, रूप तो रूप में भी आना सकत होता है इसकत विज्यान के बारे में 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 विज्यान तो कान से भी आना सकते होता है, नाक से भी आना सकते होता है, जीब से भी आना सकते होता है, सरीर से भी आना सकते होता है, मन से भी आना सकते होता है, इसके बाद कान से सुनने वाले आवाज से भी आना सकते होता है, आवाज पर हम लोग बंदन हो जाएगा फिर, नहीं, आना स इसके बाद ये सबकुछ की बार में अना सकत हो ने की बाद वो सारे चीजों से मन मुक्त हो जाता है मन मुक्त होने के बाद उनका मन में उत्पन होता है जान ज्ञान उत्पन होता है हम ये सब कुछ चीज से मुक्त हो गया है ऐसा ज्ञान उत्पन होता है ज्ञान प्राप्त होता है जानम कतम हो गया निर्वान प्राप् किया जो करना हो कर लिया अब कुछ करना नहीं है यान कि सबको चेट से मुप्त हो गया हम लोगों को पारेशान क्या है हम लोग का आख भी पाकड़ लिया नाख पाकड़ लिया सब कुछ पकड़ते हैं, आम लोग, कान भी पकड़ लिया, इसलिए सुनने वाले सब कुछ पकड़ते हैं, नाक पकड़ लिया, नाक पे आने वाले गंदा, गंदा, सुगंदा सब पकड़ते हैं, जीब पकड़ लिया, इसलिए जीब पे मिलने वाले सारे स्वात पकड़ते ह सरीर पकड लिया सरीर प्मिरमे सारी दर्द पकडते हैं मन पकड लिया मन में रोPreровटे हैं पकड के रोते हैं गुसा करते हैं कुस हो जाते हैं दुख मिलता है चिन्ता, परिसान तकलीव तक्लीफ सब कुछ है अगर ये चहा इंद्रिया से मुक्ट हो गया तो कुछ नहीं है उनको कोई दाट दिया था भी कोई मतलब नहीं है एसा लोगों को कोई आ करेंगे हाथ पर काट दिया था भी दुख नहीं मिलता है, दर्द है लेकिन दर्द पर आ सकते हैं क्या? नहीं वो समझ से भी आनिकती है एक बांती जंगल में गया दिहान करने के दिहान करता है करता है दिहान होता नहीं बांती जिन किया कि पैर को थोड़ दिया मार के डंटास मार के पैर थोड़ के पैर हटा दिया दर्द मिलता है ना उसी दर्द के बारे में मानन करके करके ग्यान प्राथ किया देखिए एसा हिम्मत क्योंकि वबांतेजी को दरद के बारे में ध्यान कर सकता है जाड़ голедь तो ये उपदेश देने के बाद राभुल बांतेजी खुशी मान से उपदेश को स्विकार किया स्विकार ये उपदेश सुनने के बाद सा राहुल बांतेजी अरहात्य प्राप्किया सारे चेज़न से राहुल बांतेजी मुक्त हो गया निर्वान प्राप्किया हजार उ हजार देवतां आय थे न सारे देवतां मुक्ति प्राप्किया सोता पन्य मुक्ति प्राप्किया सारे देवतां तेखी हजार हजार देवतां मानिचों लोग में किता लोग मुक्ति प्राथ किया ये देव लोग से हजार हजार देवतां आके मुक्ति प्राथ किया ये लोग चिलना आता है वो भगवान, ये भगवान, वो भगवान कहाँगे लेकिन देव लोग में जा सकता है सिर्फ बगवान बुद्ध की रास्ता पे जाने वाले लोगों को, बाकी लोगों नहीं इसलिए देव लोग में रहने वाले सारे देव था कहीं ग्यान सुनाई दे दिया तो आता है सुनने के लिए चलो वहाँ पे बगवान बुद्ध की ग्यान सुनाई देता है चलो सुनने के लिए, आसमान से आके सुनता है, इसलिए हम लोग भी कोशिस करना चाहिए, कोशा चीज़ से मुक्त होने के लिए, आख से, कान से, नाख से, जीर से, सरेल से, मन से, चाह इंद्रास, और रूप से, साब्द से, जांद से, रास से, परशे, और विचार से, मुक्त होने के लिए कोशिस करना चाहिए, ऐसे कोशिस के से करना पड़ेगा, इसी प्रकार सोचना चाहिए, अभी हम लोग सोचे न, ये आनित्य है, ये आनित्य है, दुख है, ये सब कुछ मेरा आवास में नहीं कर सकता है, कम सिम आनित्य सम सदाकालिक नहीं है एसे करके छोड़ना चाहिए आप लोग घर चोड़ना चाहिए के से? मन से घर पे रहना चाहिए काम करता है लेकिन आप लोग जानते हैं अन एसे आप लोग अपना फातिनी बाल बाचा साथ रहता है प्यार भी करता है लेकिन उन लोग अगर मर गया तो आप लोग कोई दुख नहीं है क्यों? आप लोग कमान में उन लोग के पति आ साकते नहीं है अभी नहीं मतलब येसे हो गया तो अभी कुछ हो गया तो बहुत रोना पड़ेगा दुख मिलता है देखे कितना अच्छा है न कोई आपको आपकर के गाली दिया गाली देने को उसी आप खान में भी आसाथ नहीं आवाज भी पकड़ता नहीं जितना गाली देता है सुबा से रात तक कोई तकलिक नहीं है सिरिफ आवाज है मुक्ट होने के बाद इसलिए समझना चाहें आनित्य हैं सब, सब आनित्य हैं, आज तक आप लोग अपना जीवन में कितना डाट सुना, कितना अच्चा सुना, कितना सारा सुप मिला, कितना दुप मिला, कितना मेहनत किया, कितना पैदल गुमा है, कितना दूर गुम लिया, काम से काम लाक, लाकों किलो मेटर से अनित्य हो गया, कता, कुछ भी बचा नहीं, सिर्व याद रहता ऐसे हुआ, ऐसे हुआ करके, बाकि कुछ नहीं है, और आप लोग जवान समय में घर दोर बनाया ना, अभी घर भी पुरा ना है, वो आप लोग का बचलो फिर नया घर बनाएगा, वो तोड़ की, उलोग का ब आप लोग के बार में कोई नहीं सोचेगा, आप लोग का नाम कोई नहीं लेगा घर दोर में, मरके, आप लोग का बच्चा लोग ले लेगा, मेरा पापा मर गया है, अच्छा आदमी था, फिर आप लोग का बेटा का बेटा लोग नहीं लेगा ना, उनलोग का जवान में अलग इसलिए हम लोग चोटा समय के लिए इस दर्थी पे आया सिरिफ खामा आके कापी के रहने पर कुछ नहीं होता है यह ग्यान को समझना चाहिए यही ग्यान को समझ लिया तो हम लोग इसी जीवन में मेहनत करते हैं मुप्त होने के लिए इसी जीवने मेहनत नहीं कर पाएगा तो फिर मरने के बद देवतां के पास जाके मेहनत करेंगे देखी कितना सार देवतां आ गया ग्यान सुनने के लिए हम लोग भी आएंगे आपलो भी देवतां के पास मरने के बद गया तो आसरे में आएगे जरूर हम केसे देवतांक पास आया सोचेंगे आप लोग जाए आँ उदर बोध गया हमे एक जगा से ग्यान मिला उसी के चलते हम पाप छोड़ दिया चलेंगे हम रोज चलेंगे ग्यान सुनने के लिए फिर आप लोग कभी इदर ग्यान बता दिया तो पता चलता है फिर आप लोग दूसरा देवतांक बुला के आएंगे सुनने के लिए सुनके अप लोच चाल जाएंगे हम लोग दिखाई नहीं देगा इसलिए मिहनत करना चाहिए इसी जीवन में ये ग्यान को समझने के लिए इसलिए आप सबी लोगों को ये पावित्र ग्यान समझ के सबी दुख से मुक्त होने का भागी मिल जाएंगे नमुदे दाएंगे